बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो meen rashi के जातक हैं, आज आपको रुका हुआ कार्य संपन्न होगा, दूर देश की यात्रा होगी, देश विदेश की यात्रा से मन प्रफुल्लित रहेगा। छोटी छोटी बात को लेकर परेशान न हो, आज आपकी योजनाएं लाभ देंगी। रुका हुआ धन वापस मिलने की संभावना बन रही है, तो आज का दिन आपके लिए विशेष अच्छा है और काफ़ी लाभकारी होगा, लाभदायी होगा। और आज विघ्न बाधाओं के साथ काम में सफलता मिलने की संभावना बन रही है, लेकिन परेशानियां आ सकती हैं। सावधानी क्या बरतनी, अति उत्साह और जल्दबाजी से काम करने से बचें। उपाय क्या करना है, पीली वस्तु का दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा और भगवान विष्णु जी की आराधना करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जप करें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है पिंक, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 9 अगस्त 2024, दिन है शुक्रवार, षष्ठी तिथि है, हस्त नक्षत्र है और आज सूर्योदय हो चुका है सवेरे छः बज के चार मिनट पर। सूर्यास्त होगा शाम को छः बज के उनसठ मिनट पर। भवकरण है, चंद्रमा रहेगा कन्या राशि में। आज का जो शुभ मुहूर्त है वह बारह बज के एक मिनट से लेकर बारह बज के चालीस मिनट तक रहेगा। राहु काल है दस बज के पचपन मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के तैंतीस मिनट तक रहेगा। पश्चिम दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमा है कन्या राशि में। आज जो कन्या राशि वाले जातक हैं, आज अपनी योजनाओं को क्रियान्वित करने की जरूरत है। धन धान की स्थिति अच्छी होगी, माली हालत अच्छी होगी, जो भी एफर्ट करेंगे उसमें आपको बड़ा लाभ मिलेगा, मान सम्मान मिलेगा, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। दिशाशूल में यात्रा करने से बचें। अगर छोटी दूरी की यात्रा है तो आप क्या करें कि दही, गुड़ और केसर का तिलक लगा करके आप यात्रा करें, माता पिता का आशीर्वाद लेकर के। राहु काल में कोई भी कार्य न करें। शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य आपके लिए फलीभूत होगा, तो शुभ मुहूर्त में अगर कोई भी कार्य करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आज का महामंत्र है ओम भृगुराजाय विद्महे दिव्य देहाय धीमहि तन्नो शुक्रः प्रचोदयात्। यह जो महामंत्र है दैत्य गुरु शुक्राचार्य का है। यदि आपकी कुंडली में शुक्र ग्रह खराब है और अगर इस मंत्र का जप करते हैं तो आपके जीवन में सुख समृद्धि, ऐश्वर्य, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। घर खरीदेंगे, गाड़ी लेंगे और कई तरह का चतुर्दिक विकास होगा, जीवन काफी सुखी व्यतीत होगा। और यदि वहीं कहीं शुक्र गड़बड़ होता है तो आपकी स्थिति खराब होती है। तो आप इस मंत्र का अगर जप करते हैं तो आपके लिए शुक्र, आपका जो ग्रह है, आपके लिए अनुकूलता लिए हुए होगा। अब अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 9 अगस्त 2024, दिन है शुक्रवार, षष्ठी तिथि है, हस्त नक्षत्र है और आज सूर्योदय हो चुका है सवेरे छः बज के चार मिनट पर। सूर्यास्त होगा शाम को छः बज के उनसठ मिनट पर। भवकरण है, चंद्रमा रहेगा कन्या राशि में। आज का जो शुभ मुहूर्त है वह बारह बज के एक मिनट से लेकर बारह बज के चालीस मिनट तक रहेगा। राहु काल है दस बज के पचपन मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के तैंतीस मिनट तक रहेगा। पश्चिम दिशा का दिशाशूल है।
आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमा है कन्या राशि में। आज जो कन्या राशि वाले जातक हैं, आज अपनी योजनाओं को क्रियान्वित करने की जरूरत है। धन धान की स्थिति अच्छी होगी, माली हालत अच्छी होगी, जो भी एफर्ट करेंगे उसमें आपको बड़ा लाभ मिलेगा, मान सम्मान मिलेगा, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। दिशाशूल में यात्रा करने से बचें। अगर छोटी दूरी की यात्रा है तो आप क्या करें कि दही, गुड़ और केसर का तिलक लगा करके आप यात्रा करें, माता पिता का आशीर्वाद लेकर के। राहु काल में कोई भी कार्य न करें। शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य आपके लिए फलीभूत होगा, तो शुभ मुहूर्त में अगर कोई भी कार्य करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आज का महामंत्र है ओम भृगुराजाय विद्महे दिव्य देहाय धीमहि तन्नो शुक्रः प्रचोदयात्। यह जो महामंत्र है दैत्य गुरु शुक्राचार्य का है। यदि आपकी कुंडली में शुक्र ग्रह खराब है और अगर इस मंत्र का जप करते हैं तो आपके जीवन में सुख समृद्धि, ऐश्वर्य, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। घर खरीदेंगे, गाड़ी लेंगे और कई तरह का चतुर्दिक विकास होगा, जीवन काफी सुखी व्यतीत होगा। और यदि वहीं कहीं शुक्र गड़बड़ होता है तो आपकी स्थिति खराब होती है। तो आप इस मंत्र का अगर जप करते हैं तो आपके लिए शुक्र आपका जो ग्रह है आपके लिए अनुकूलता लिए हुए होगा। अब।